रेना के साथ रिष्टे पर बोले जिशान सुनाई अपनी अजब प्रेम की गजब कहानी क्या है पूरी खबर आए जानते हैं टीवी की दुनिया में ऐसी कई जोडिया हैं जिनकी लव स्टोरी अजब प्रेम की गजब कहानी जैसी है एंटर्टेन्मेंट इंडस्ट्री में ऐसी कई अतरंगी जोडिया हैं जिनकी उम्र में भले ही फासला हो लेकिन इनके आपस का रिष्टा बहुत मजबूत है टीवी की दुनिया में ऐसी एक जोडी है अक्टर जिशान खान और अक्टरस रहना पंडित की जिशान और रहना के मुलाकात सीरियल कुमकुम भागय के सेट पर हुई थी सीरियल में वो दोनों मा बेटे का रोल प्ले कर रहे थे दोनोंने अब अपने रिष्टे को ऑफिशिल कर दिया है हाल ही में स्पोर्ट बॉय को दिये एक इंटर्व्यू में जिशान खान ने अपनी क्यूट लव स्टोरी सुनाते हुए बताया ये सब तब शुरू हुआ था जब हम गोवा में आउट्डूर शूटिंग कर रहे थे हम सब एक साथ रह रहे थे पूरी टीम एक साथ रह रही थी और उसी दोरान रहना और में एक दूसरे को अच्छी तरह से जान पाए हमें एक दूसरे के साथ समय बिताने में बहुत मज़ा आता था मुझे उनसे प्यार हो गया था और शायद उन्हें भी वापस आने के बाद हम एक फिल्म देखने के लिए बाहर गए थे तब मुझे लगा कि मुझे उन्हें बता दिना चाहिए कि मैं कैसा महसूस करता हूँ तब ही मैंने उनसे कहा मुझे लगता है कि मुझे तुमसे प्यार हो गया है मुझे लगा कि मैंने हमारी दोस्ती और सब कुछ बरबाद कर दिया है वो फिल्म देखने के बाद चली गई और मुझे डर था अगले दिन जब मैं जागा तो कोई लगातार मेरे दरवाजे की घंटी बजा रहा था वो रैना थी और आखिर में उन्होंने कहा I love you मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं आस्मान में उड़ रहा हूँ लेकिन मैंने उनके सामने सयम बनाए रखा था सीशान ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर रैना के साथ अपने रिष्टे को ऑफिशल कर सभी को शौक कर दिया था पर वो कहते हैं ना कि प्यार में कोई धर्म का पहरा नहीं कोई उमर का लिहास नहीं प्यार प्यार होता है क्या कहना है आपका इस खबर को लेकर बताए हमें कमेंट सेक्शन में और ऐसे ही ताजातरीन खबरों के लिए देखते रहें टेली मसाला